आपकोशन है प्रूव दा ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी क्या दिया हुआ है साइने प्लस कॉसे बाई साइने माइनस कॉसे प्लस साइने माइनस कॉसे बाई साइने ठीक है तो इसको हमको प्रूव करना है कैसे प्रूफ करेंगे जत एक तो सबसे पहले हम से शुरू करते हैं RHS की तरफ जाएंगे तो LHS में आपका क्या दिया हुआ है आप देखोगे यहाँ पर sin A minus cos यहाँ पर क्या है हमारा sin A plus cos तो दोनों को क्या करेंगे हम दोनों का LCM लेंगे तो LCM हमारा क्या आजाएगा वो देखो हमारा LCM आजाएगा यह है आपका A minus B यह है A plus B तो क्या होता है हमारा A square minus B square तो क्या होगे आपका यहाँ पर होगे आपका sin square A minus cos square A ठीक है और उपर की तरफ आप देखोगे जब LCM को sin A minus cos A के साथ divide करोगे you will get sin A plus cos A तो sin A plus cos A into sin A plus cos A तो हमारा क्या हो गया वो हम निकलेते हैं sin A plus cos A into sin A plus cos A ठीक है बीच में sin है plus का plus लिख दिया हमने अब LCM को sin A plus cos A के साथ करोगे तो plus है तो minus बच जाएगा आपका तो sin A minus cos A into sin A minus cos A तो यहां पर आजाएगा आपका sin A minus cos A into sin A minus cos A ठीक है यह आगया आपका आप देखोगे दोनों सेम है तो हमारा अब क्या आजाएगा हमारा आजाएगा sin A plus cos A whole square plus sin A minus cos A whole square by same क्या है हमारा sin square A minus cos square ठीक है अब हम क्या करेंगे A plus B whole square A plus B whole square और यहां पर क्या है A minus B whole square ठीक है दोनों को multiply करेंगे और इनके देखते हैं क्या-क्या factors आते हैं तो हमारे क्या-क्या terms आ जाएंगे अब यहां पर आ जाएगा उपर sin square A plus cos square A plus 2 sin A cos A इसका आ गया फिर बीच में प्लस है हमारा और इसका क्या आएगा आपका A minus B whole square is A square that means sin square A plus B square is cos square A minus 2 AB that is sin A cos A sin A cos A by sin square A minus cos square A ठीक है अब आप देखो आपका क्या हो रहा है यहां पर देखो plus 2 sin A cos A यहां पर minus है 2 sin A cos A तो आपका क्या बचा आपका यहां पर sin square A plus cos square A कितना होता है 1 है ना तो हमारा क्या आजाएगा sin square A plus cos square A is 1 और यहां पर क्या है sin square A plus cos square A again 1 plus 1 by नीचे क्या है sin square A minus cos square A तो क्या हो गया 1 plus 1 is 2 2 by sin square A minus cos square A तो क्या हो गया है तो यह और आपका यह center term दोनों same है तो अभी क्या हो गया LHS is equal to middle term तो middle term complete हो गया अब आपको क्या करना है last वाला निकालना है अब यहां पर देखो यहां पर क्या दिया हुआ है only in sin तो आपको क्या करना है cos को change करना है cos को change करना है सिरफ तो आपका क्या आजाएगा देखते है हमारा आजाएगा 2 by sin square A minus अब ब्रैकेट में निकलेंगे cos square A क्या होता है हमारा 1 minus sin square A 1 minus sin square A this is equal to 2 by अब ब्रैकेट खोलना है हमको बीच में तो हमारा क्या आजाएगा sin square A minus 1 minus into minus is plus plus sin square A तो हमारा थेखेट थे है ठीकेट थेखेट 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 थे थे हेट है sin2a plus sin2a is 2 sin2a 2 sin2a minus 1 यह आपका क्या है right hand side hence proved ठीक है